हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं ms excel में प्रोडक्ट का प्राइस कैसे निकालना है, प्राइस कैस-, कैसे कैलकुलेट करना है। हमने पिछले के वीडियो में जाना था ms excel में सम कैसे करते हैं, मिनिमम सम कैसे, मतलब कि, उम, जोड़ते कैसे हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं, ये सब हमने देखा था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे मल्टीप्लाई का यूज़ करके प्रोडक्ट का प्राइस कैसे निकालना है। तो चलिए समझते हैं, एक्सेल ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आपका एक्सेल ओपन हो जाता है तो ब्लैंक वर्कबुक पे क्लिक कर लेना है आपको। और पहले से आपने फाइल को सेव रखा है, अगर कहीं पे फोल्डर बना के स्टोर करके रखा है, जैसे मैंने एक फोल्डर बनाया था स्टोर कर लिया, तो उसी फाइल को मुझे ओपन करना है। तब के केस में आपको फाइल ऑप्शन पे जाना पड़ेगा या कंट्रोल ओ बटन दबा लेना है। आप लोग ओपन पे क्लिक किए और यहाँ से ब्राउज वाले पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही ब्राउज वाले पे क्लिक करते हैं तो हमारा फोल्डर ओपन हो जाता है कंप्यूटर का। तो कंप्यूटर में आ जाते हैं, B to Excel, B to basic to advance Excel series कर, करके हमने एक फोल्डर बनाया था, उसके अंदर हमारा एडिशन लिखे तो उसको लिए थे, जिसको मैं क्लिक कर दिया, ओपन कर दिया। देख सकते हो हमने पिछले वीडियो में ये समझा था। तो आज की वीडियो में प्रैक्टिकल तरीके से हम लोग समझने वाले हैं कैसे इसमें काम करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे लिखना है सीरियल नंबर, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं serial number, S R number. यहाँ पे एस आर नंबर लिख लिए। फिर यहाँ पे लिखना है हमें product name, P R O D U C T, product, product name. अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है तो आप लोग इग्नोर कीजिएगा, थोड़ा सा टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो जाएगा। तो प्रोडक्ट नेम लिख लिए। देख सकते हो आप लोग यहाँ पे जैसे हमने प्रोडक्ट नेम लिखा है, हम लोग बेसिक लेवल से एकदम स्टार्ट करें, जिसको एक्सेल का जीरो नॉलेज नहीं है वो भी इस वीडियो को देखेगा तो सीख जाएगा। तो हम लोग धीरे धीरे चल रहे हैं एकदम आराम से। तो आप लोगों को थोड़ा सा हो सके तो मान के चलते हैं आप लोगों को थोड़ा ये आप लोगों को आता है तो इस, इस वीडियो को आप लोग स्किप कर सकते हो, नहीं तो थोड़ा सा स्पीड बढ़ा सकते हो वीडियो का। तो धीरे से लेवल चल रहे हैं ताकि कई लोग भी बेसिक से सीख रहे हैं, तो हम लोग एकदम मान के चले हैं जीरो लेवल से, तो उन जिनको कुछ नहीं आता तब भी सीरियल नंबर लिख लिए पहले वाले सेल में ए, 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 मतलब ए वन पे, और बी वन पे हमने लिख लिया है प्रोडक्ट नेम। लेकिन ऐसा लग रहा है हम लोगों को प्रोडक्ट नेम आगे चला गया, इसको एडजस्ट करना है। तो एडजस्ट कैसे करना है, बी वाले कॉलम पे क्लिक करना है। बी वाले कॉलम पे क्लिक किया, देख सकते हो यहाँ पे दोनों साइड एरो आया है। इसी दोनों साइड एरो को पकड़ के हम लोगों को ड-, या तो डबल क्लिक कर दोगे आप लोग ऐसे, अगर छोटा रहता है यहाँ से मान के चलते हैं ऐसे करके छोटा है आपके केस में, यहाँ पे इस तरीके से है कुछ, तो यहाँ पे आओगे आप लोग, ये वाला देखो दोनों साइड एरो आ गया है, बीच में ले गए हैं, तो इसको पकड़ के थोड़ा सा आगे खींच देना है ऐसे करके। नहीं तो आप लोग वैसे भी नहीं करोगे तो क्या करना है आपको डबल क्लिक कर दोगे तो भी फिक्स हो जाएगा आपका, डबल क्लिक से आपका फिक्स हो जाएगा। ये जैसे आपका छोटा रहेगा यहाँ पे इस तरीके से, इसको यहाँ पे आओगे यहाँ पे डबल क्लिक कर देना, नहीं तो इसको पकड़ के ऐसे करके आप लोग बड़ा कर सकते हो जितना बड़ा। तो ये प्रोडक्ट नेम हो गया। फिर इसके बाद हम लोग को लिखना है क्वांटिटी का। क्वांटिटी की मतलब जो प्रोडक्ट हम लोग लेंगे कितना क्वांटिटी में लेंगे, तो क्वांटिटी लिख लेना है आप लोगों को।
ये क्वांटिटी हमने लिख लिया। फिर उसके बाद हम लोग इसको भी थोड़ा सा एडजस्ट कर देते हैं, ऐसे बड़ा कर देते हैं। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे लिखेंगे रेट, जो प्रोडक्ट का रहेगा, प्रोडक्ट लेंगे उसका रेट क्या है। फिर उसके बाद रेट निकालने के बाद हम लोग फाइनल अमाउंट निकालेंगे, टोटल प्राइस निकालेंगे। इसको लिख सकते हैं अमाउंट लिख सकते हैं, ये अमाउंट। तो यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे क्या क्या लिख करना था हम लोगों को, यहाँ तक आप लोग समझ गए। फिर यहाँ पे हम लोग सीरियल नंबर में लिख लेते हैं वन और टू, और फिल सीरीज़ करना आप लोगों को बता दिए थे, फिल सीरीज़ कैसे करना है आप लोग जानते हो अच्छा अच्छी तरीके से। फिर इसको सिलेक्ट किए दोनों को, फिर हम लोगों को फिल सीरीज़ कर देना है यहाँ तक कुछ प्रोडक्ट लिखने के लिए, ये ले लिए। तो यहाँ तक आप लोग समझ गए, ड्रैग कर दिए हैं कुछ प्रोडक्ट। अब प्रोडक्ट का नेम लिखते हैं। प्रोडक्ट नेम में पहले हम लोग लिख लेते हैं मॉनिटर, मॉनिटर को लेंगे पहले, मॉनिटर ले लिए। फिर उसके बाद हम लोग लेंगे C P U, C P U, C P U को ले लेते हैं। फिर उसके बाद मॉनिटर हो गया। उसके बाद हम लोग प्रिंटर ले लेते हैं, P R I N T E, printer हो गया। उसके बाद speaker, S P E A K E R, speaker ले लिए। और उसके बाद लिख लिए प्रोजेक्टर, और स्पीकर ले लेते हैं। नहीं कीबोर्ड तो नहीं लिखे ना, हाँ कीबोर्ड जो बेसिक पार्ट है उसको पहले ले लेते हैं, कीबोर्ड के ई वाई कीबोर्ड। उसके बाद हम लोग ले लेते हैं C P U, C P U जैसे देखो मैं सी पी यू लिखा हूँ तो पूरा सी पी यू हो गया, सी पी यू। उसके बाद आप लोगों को ले लेना है mouse, M O U M O U S E, mouse हो गया हमारा। और क्या ले सकते हैं हम लोग, उसके बाद एस एस डी ले लेते हैं, एस एस डी। उसके बाद हम लोग ले लेते हैं H D D, hard disk. तो देख सकते हो हमने प्रोडक्ट नेम में कुछ कुछ प्रोडक्ट का यहाँ पे यहाँ पे नाम लिख दिया। और क्वांटिटी ले लेते हैं। क्वांटिटी का मतलब जो मॉनिटर है कितने संख्या में लेंगे, तो मान के चलते हैं उसको पाँच ले ले रहे हैं, पाँच क्वांटिटी पाँच पीस ले रहे हैं। और प्रिंटर को ले ले रहे हैं तीन पीस ले ले रहे हैं मान के चलते हैं। और स्पीकर को पाँच पीस, और कीबोर्ड को दस पीस ले ले रहे हैं मान के चलते हैं। सी पी यू को पाँच पीस, और माउस को आठ पीस, और एस एस डी को सात पीस, और एच डी डी को इसको ले ले रहे हैं मान के चलते हैं एच डी डी को पाँच पीस। ये हो गया हमारा। अब उसका रेट लिखना है, जैसे मॉनिटर का रेट कितना है, तो मॉनिटर का रेट हम लोग लिख लिए ये वाला। फिर उसके बाद प्रिंटर का रेट, थोड़ा प्रिंटर महंगा आता है तो थोड़ा सा महंगा क्वालिटी ये वाला लिख लेते हैं, ये फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास। ये स्पीकर का रेट हम लोग लिख लेते हैं फाइव फाइव थाउजेंड के आसपास, ये फाइव थाउजेंड के आसपास। कीबोर्ड का हम लोग ले लेते हैं बेसिक से इसका प्राइस फाइव फाइव हंड्रेड के आसपास। सी पी यू का ले लेते हैं, सी पी यू क्योंकि कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है सी पी यू को, तो सी पी यू का जो प्राइस है थोड़ा सा महंगा आता है, तो इसका थोड़ा सा ये एवरेज प्राइस इसका ले ले रहे हैं। फिर उसके बाद माउस, माउस थोड़ा सा सस्ते में मिल जाता है, तो ये इसका मिनिमम प्राइस ले ले रहे हैं। S S D, S S D थोड़ा सा महंगा आता है, इसका भी प्राइस थोड़ा सा हम लोग ये ले ले रहे हैं। और एच डी डी इस एस एस डी से थोड़ा सा एच डी डी थोड़ा सस्ता रहता है, तो इसका प्राइस हम लोग ये ले लिए।
तो आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे, एकदम सिंपल है, कुछ नहीं किए हैं, बस हम लोग प्राइस प्राइस और अमाउंट यहाँ पे लिखे हैं कि यहाँ पे सीरियल नंबर लिख लिए हैं, यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम लिख लिए हैं, यहाँ क्वांटिटी लिख लिए हैं, यहाँ पे रेट लिख लिए हैं। अब बस हम लोग को क्या निकालना है, अमाउंट निकालना है। अमाउंट आप लोग दो तरीक़ों से निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं अमाउंट वन लिख देता हूँ, यहाँ पे अमाउंट फॉर्म, अगर कुछ भी आपको चेंज करना है, जैसे अमाउंट है इसमें मुझे लिखना है, जैसे मैं बैक स्पेस बटन दबाऊंगा देख सकते हो पूरा कट गया है, लेकिन आपको घबराना ही, कंट्रोल जेड कर देना, आ जाएगा। जैसे मुझे यहाँ पे लिखना है तो आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो फार्मूला बार पे जाके, या कुछ लिखना है अगर तो मुझे अमाउंट वन लिखना था क्योंकि, तो यहाँ फार्मूला बार पे आए और यहाँ पे अमाउंट वन लिख दिए। देखो इंटर किए तो अमाउंट वन आ गया, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देते हैं। तो फार्मूला बार पे भी आप लिख सकते हो, नहीं तो यहाँ पे डबल क्लिक करके लिख सकते हो। ऐसा भी नहीं करना है तो जिस सेल में लिखना है रीनेम करना है, इसको सिलेक्ट किए, एफ टू बटन दबा देना है। जैसे एफ टू बटन दबाओगे आपका एडिटिंग मोड में खुल जाएगा, उस पर क्लिक किए, उस पर क्लिक करना है और एफ टू बटन को प्रेस कर देना है। जैसे देख सकते हो एफ टू बटन प्रेस किए और यहाँ से वन लिख दिए। अमाउंट वन दो तरीक़ों से निकालना देखेंगे, फिर इसको पकड़ के आगे तक खींच देंगे ऐसे, अमाउंट टू ऑटोमेटिक देख सकते हो, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे बड़ा। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए। अब उसके बाद हम लोगों को इंटू करना है कि जैसे देखो एक मॉनिटर का प्राइस सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, छः हज़ार पाँच सौ है, तो पाँच मॉनिटर का प्राइस कितना होगा? दो मॉनिटर का प्राइस पूछा जाए आप लोगों को, दो मॉनिटर का प्राइस क्या है, कमेंट में कमेंट करके बताएं दो मॉनिटर का प्राइस क्या हो सकता है, कमेंट करें जल्दी से, जिसका मैथ्स अच्छा है वही कमेंट करें। तो दो मॉनिटर का प्राइस आप लोग कमेंट कर दिए होंगे, वीडियो देख रहे हैं तो। तो हम लोगों को पाँच मॉनिटर का प्राइस चाहिए, दो मॉनिटर का प्राइस आपके माइंड में आ गया होगा, तो हम लोगों को पाँच मॉनिटर का चाहिए। तो एक इसमें कुछ नहीं करना है, कुछ भी स्टार्ट करना है हमें सेक्शन में तो इज इक्वल टू से स्टार्ट होता है, इज इक्वल टू लिए और हम लोग क्या करना है, फाइव पी किए, इंटू किए, इंटू करना है ना, हाँ तो इंटू किए, इससे हमारा क्या हो जाएगा, पाँच मॉनिटर का प्राइस यहाँ पे आ गया है, देख सकते हो थर्टी टू थाउजेंड के आसपास हमारा पाँच मॉनिटर का प्राइस आ गया है। उसके बाद हम लोगों को निकालना है प्रिंटर का, एक प्रिंटर का प्राइस है कितना, तीन क्वांटिटी लिए हैं, थ्री इंटू ये हमारा हो गया, अच्छा ये पाँच सौ है ना, ये लिए फिर इंटर कर दिए, देख सकते हो इसका भी प्राइस आ गया, फिर इज इक्वल टू लिए और हम लोगों को अब क्या निकालना है, स्पीकर का प्राइस निकालना है। स्पीकर फाइव क्वांटिटी लिए हैं, इंटू किए हैं और फाइव थाउजेंड के आसपास, ये फाइव थाउजेंड इंटर, फिर इज इक्वल टू सेम ऐसे करते जाना आप लोगों को, टेन इंटू फाइव हंड्रेड फिर इंटर, फिर इसके बाद इज इक्वल टू लिए, इसका भी फाइव लिए हैं सी पी यू को, एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इंटर, फिर इज इक्वल टू लिए एट लिए हैं हम लोग इंटू और वन फिफ्टी इंटर, फिर इसके बाद इज इक्वल टू लिए, फिर हम लोग सेवन इंटू क्या फोर्टीन हंड्रेड ये इंटर, फिर इज इक्वल टू लिए फाइव इंटू ट्वेल्व हंड्रेड और देन इंटर। देख सकते हो तो हमारा सभी का अमाउंट निकल गया है। लेकिन अगर मैं बाई चांस इसको चेंज करता हूँ, इसको मैं रख देता हूँ सिक्स पीसेस, देख सकते हो सिक्स पीस अमाउंट चेंज हुआ क्या, नहीं हुआ। तो ऐसे नहीं करना है हम लोगों को, अमाउंट को कैसे करना है देख सकते हो इस तरीके से करेंगे। और आप लोग सोच रहे हो कि ड्रैग क्यों नहीं कर रहे हैं, तो ड्रैग भी करेंगे, देख सकते हो यहाँ पे आंसर हमारा नहीं आने वाला है। जैसे देखो यहाँ पे ड्रैग किया तो क्या हो गया, सबका सेम आंसर ही आ गया, यही वाला पहला वाला कॉपी हो गया। तो ऐसा गलती नहीं करेंगे। अगर हम लोग इस तरीके से फॉर्मूला सम नहीं करना है हम लोग को, कंट्रोल जेड कर देता हूँ मैं, ये कंट्रोल जेड।
अमाउंट निकालना है सेकेंड वाले मेथड का यूज़ करके निकालना है आपको अमाउंट। कैसे करना है, इसको सिलेक्ट किए, ये सिक्स पीसेस को सिलेक्ट किए, देन इंटू करना है हम लोगों को किसको, ये वाले को, और इंटर कर देना है। जब इस तरीके से हम लोग एड्रेस दे के सिलेक्ट किए हैं, रेंज को सिलेक्ट एड्रेस दे के किए हैं C two into D two, तो इससे होगा क्या, ऑटोमेटिक हमारा बार बार हम लोग को लेना नहीं पड़ेगा, बस इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ डबल क्लिक कर दोगे या ड्रैग कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। कैसे कि एक बार में इसको यहाँ पे आए, ये प्लस आया, फिर इसको पकड़ के नीचे खींच देना है ऐसे करके। ऐसे भी नहीं करोगे तो दूसरा तरीका भी है आपके पास, यहाँ पे आए कॉर्नर पे प्लस आया, डबल क्लिक, एक सेकेंड में दो बार क्लिक कर देना है। ऐसे डबल क्लिक भी नहीं होता है तो आप ड्रैग करके कर सकते हो। देख सकते हो फाइनल अमाउंट हमारे पास आ गया है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है, क्या किए हैं इसमें, अच्छा सिक्स क्वांटिटी रख दी है ना, ये हमारा फाइव था, ठीक ठीक, आंसर सेम आएगा। देख सकते हो यहाँ पे फाइव क्वांटिटी है मॉनिटर का प्राइस, तो इस देख सकते हो ये अमाउंट है, ये वाला अमाउंट, देखो हमारा आंसर राइट है, दोनों में सेम है। अब बोलोगे दोनों में अंतर क्या है, दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर है। आप जब भी आप लोग एक्सेल में काम करोगे तो प्रॉपर तरीके से काम करना है, दोनों में अंतर क्या है बोलोगे, बहुत ज़्यादा अंतर है। जैसे देखो आप बाई चांस मैं यहाँ पे क्वांटिटी चेंज कर देता हूँ, मैं टेन पीस लेता हूँ, मान के चलता हूँ मॉनिटर को टेन पीस लिया और इंटर कर दिए, तो देख सकते हो इसका भी प्राइस आना चाहिए। अब टेन का लेंगे तो प्राइस ज़्यादा होगा, जो कि देख सकते हो इसका ऑटोमेटिक चेंज हो गया है। इसका चेंज हुआ है क्या, दोनों पहले सेम था, अब देखो चेंज हो गया। देखना यहाँ पे आप लोग ध्यान देना, अमाउंट टू को ध्यान देना पहले पे। अगर मैं यहाँ पे इसको रख देता हूँ एट पीसेस, तो आप लोग अमाउंट टू को ध्यान देना, यहाँ पे ध्यान देना। इसको मैं हटाता हूँ, एट पीसेस लिया, इंटर किया, तो देख सकते हो एट का यहाँ पे अमाउंट हो गया। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि मैंने इसको सी टू को इंटू डी टू किया है, C two into D two, देख सकते हो यहाँ फार्मूला बार पे। अगर मैं सी टू और डी टू पे कुछ वैल्यू चेंज करता हूँ, मैं इसका प्राइस कम रख देता हूँ, एट का इसका मान के चलता हूँ वन थाउजेंड रख देता हूँ और इंटर करता हूँ, तो देख सकते हो एक का है एक हज़ार, तो आठ पीसेस का आपका आठ हज़ार आ गया। लेकिन ये चेंज हुआ क्या, नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे एड्रेस दे के काम किया था C two into D two. अगर सी टू पे मैं चेंज करता हूँ डी टू पे, तो ऑटोमेटिक उसका इफेक्ट यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कैसे करना है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे चेंज हो रहा है क्या, नहीं, क्योंकि हमने यहाँ पे खुद से वैल्यू को लिखा था फाइव इंटू और ये सिक्सटीन डबल जीरो इसको लिखा था, तो आंसर इसलिए नहीं आया है यहाँ पे। तो आप लोगों को कैसे निकालना है, अमाउंट टू का यूज़ करके निकालना है। ये है एम एस वर्ड में कैलकुलेशन करने का राइट प्रोसेस। तो इसी तरीके से आप लोगों को कैलकुलेशन करना है एम एस वर्ड में, प्रोफेशनल तरीके से काम करना है, एड्रेस दे के काम करना है। और ऐसे भी करें और ड्रैग करोगे तो ऑटोमेटिक आपका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से निकालोगे तो आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो आप लोग समझ गए होंगे एम एस वर्ड में कैलकुलेशन करने कैसे करना है। अब थोड़ा सा इसमें और काम कर लेते हैं हम लोग। इसमें क्या कर लेते हैं, इसको सेलेक्ट किए इतना को जितना हमारा डाटा है, और सभी डाटा को सिलेक्ट करने के बाद क्या करते हैं हम लोग, ऑल बॉर्डर थोड़ा सा अरेंज कर देते हैं। डाटा को बनाना मेन इंपॉर्टेंट है, लेकिन डाटा को अच्छा से अरेंज करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे आए और डाटा को ऑल बॉर्डर पे रख दिए, यहाँ से रख दिए, और डाटा को थोड़ा सेंटर सेंटर में रखेंगे, देख सकते हो आप लोग बीच बीच में, तो हमारा अमाउंट इस तरीके से दिखाई देगा। और थोड़ा सा डाटा को अट्रैक्टिव बनाना है तो यहाँ से सेलेक्ट किए हेडिंग को, हेडिंग को थोड़ा सा बोल्ड कर देना है। और थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाना है तो डाटा को थोड़ा सा ये बकेट वाला कलर कर देना है आप लोगों को, देख सकते हो येलो। अब पहले से थोड़ा सा हमारा डाटा क्लियरली दिखाई दिया, लेकिन देखो जो अमाउंट है हमारा, प्रोडक्ट का नेम है, इसको हम लोग थोड़ा सा लेफ्ट में ही रखते हैं, तो लेफ्ट में ही ठीक है, ज़्यादा सेंटर में उतना अच्छा नहीं लग रहा है, इसको थोड़ा सा लेफ्ट में ही रहने देते हैं। अब देखो थोड़ा सा अमाउंट हमारा ठीक है, आप देख सकते हो फाइनल अमाउंट हमारा हमने क्या सीखा इस वीडियो में, हमने प्रोडक्ट का नेम लिखा, क्वांटिटी लिखे, रेट लिखे, फिर उसका अमाउंट निकाले जो कि वन तरीके से। तो इस तरीके से हम लोगों को नहीं निकालना है। ms excel में जब भी काम करना है C two into D two proper तरीके से एड्रेस दे के काम करना है। तो इस तरीके से हमारा राइट आंसर आ गया। तो आप लोग समझ गए होंगे कैसे करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. हाँ, एक और काम करना है आपको, सीट को रीनेम करते जाना है। यहाँ पे राइट क्लिक किए, रीनेम कर दिए, यहाँ पे इसका नाम रख देते हैं। क्या देखे थे हम लोग यहाँ पे, product price, P R O D U C T product, P R I C E product price. इस तरीके से हमने इसमें काम किया। कंट्रोल एस बटन दबा देते हैं, कंट्रोल, ताकि ये सेव हो जाए, हमारे दूसरे जो वर्कबुक है एक्सेल वर्कबुक में सेव हो जाए। तो आप लोग समझ गए होंगे। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।